ठीक है, तो ये दो क्वेश्चन है जो बिल्कुल पिछली क्लास से कनेक्ट कर रहा हूं इस क्वेश्चन के माध्यम से। गणित में 28 छात्रों द्वारा प्राप्त अंकों का औसत 50 था, 8 छात्र विद्यालय छोड़कर चले गए। इससे शेष छात्रों के औसत प्राप्तांकों में 5 की वृद्धि हो गई। बिल्कुल ऐसे ही क्वेश्चन कराए थे उस दिन, बहुत आसान है। आपको सबसे पहले तो यही कर देना है कि 28 का 50 औसत है तो योग क्या होगा इन 28 का, तो आपने देखा 1400। ठीक है, इसके बाद 8 छात्र छोड़कर चले गए, 8 चले जाएंगे छोड़कर तो 20 रह जाएंगे, और उन 20 के में औसत में 5 की वृद्धि, वृद्धि किससे होगी, 50 से। तो जब 50 से वृद्धि हो गई तो 55 हो गया, औसत हो गया 55, और कितने जब 8 छोड़ के गए हैं तो 20 का औसत 55 हो गया। बात यही तो है। तो ये 28 का योग है और ये 20 का योग है, 20 का योग, तो ये कितना बनेगा, 1100। अब आपने देखा 28 में से 20 का योग अगर घटा दूं तो बचे हुए 8 का योग आ जाएगा जो गए हैं। भाई 20 तो बच रहे हैं जिनसे वृद्धि हो गई, वृद्धि होगी, वृद्धि भी देख ली हमने। वृद्धि का कहां से पता चला भाई, 50 थी 55 हो गया, 5 की वृद्धि हुई तो ठीक है। और अब, अब क्या हो गया कि भाई ये बच गए जो बचे, बचे 8 का, बचे 8 का योग क्या बनेगा, वो आपको दिख रहा है 1400 माइनस 1100, तो आप कहोगे 300। और औसत चाहिए तो इसलिए 8 का भाग, तो औसत हमने कर दिया। कितना आराम से आपने बोल दिया, 37.5, ये रहा, भाग दे दिया, कितने आराम से। चलिए उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे से क्लियर, क्लियर हो गया होगा ये क्वेश्चन, और अब कोई दिक्कत भी नहीं है ऐसे क्वेश्चन को करने में। चलिए क्वेश्चन नंबर 2 को देखता हूं, दो को, दो को देखते हैं भाई। 4 धनात्मक पूर्णांकों का औसत 72.5 है। चलिए भाई 72.5 है। इनमें सबसे बड़ा पूर्णांक 117 तथा सबसे छोटा पूर्णांक हिल रहा है, सबसे छोटा पूर्णांक है 15। तो दो पूर्णांकों का अंतर 12 है, शेष दो में से बड़ा पूर्णांक बताओ। तो देखिए 4 धनात्मक 1 2 3 4, 4 धनात्मक पूर्णांकों का औसत 72.5 कह दीजिए, ठीक है। और इसके बाद इनमें सबसे बड़ा, तो सबसे बड़ा तो बाद में करूंगा, पहले 72.5 में कितने की गुणा कर दूंगा, 4 की। तो आपने देखा 4 पंजे 20, 4 दूनी 8 और 2 10, 4 सत्ते 28 और 1 29, 290, 290 हो गया योग।
योग हो गया, कोई दिक्कत नहीं, योग 290 है। अब आपने देखा सबसे बड़ा पूर्णांक है इनमें 117 है, तो भाई 117 तो हो गया ये 117। सबसे छोटा पूर्णांक है 15, तो सबसे छोटा मैं मान लेता हूं ये रहा 15, ठीक है। अब मैं देखूं जो बच रहे हैं दो पूर्णांक वो कौन कौन से हैं, ये दो। अगर मैं इन दोनों को जोड़ के इसमें से घटा दूं तो वो क्या मिलेगा, खुद सोच के देखो वो क्या मिलेगा। भाई 117 और 15 जोड़ा तो 132 आया, 132 को 290 में से घटा दूं तो इन दोनों का योग आ जाएगा। तो बीच के दोनों का योग, बीच के दोनों का या बचे दोनों का कह दो, बीच के दोनों का योग क्या होगा, तो आपने बोला कि जी 290 में से इन्हें घटा दो दोनों को, 117 और 15 को जोड़ के, तो आपने देखा कितना आया, एक सौ अट्ठावन, एक सौ अट्ठावन। चलिए बहुत बढ़िया, एक सौ अट्ठावन आ जाएगा घटा के। एक सौ अट्ठावन क्या, बीच के दोनों का योग। लेकिन उसने क्या बोला, इन बीच के शेष दो का, शेष दो तो यही दो है, इन दोनों का अंतर बताया आपको 12। भाई इनका अंतर तो देगा क्यों, ये तो खुद ही पूर्णांक ही दे रखे हैं, इनका अंतर तो कोई भी बता देगा। और जो बचे दो हैं वो ये दो हैं, इनका अंतर भी पता है, इनका योग भी पता, तो फिर क्या करें, इतनी जगह यूज हो रही है ये बात, तो हर जगह यही बात यूज हो रही है। योग और अंतर पता हो तो बड़ा लाना जोड़ के आधा और छोटा लाना घटा के आधा, कितना आराम से। और जो आप उस ट्रिक को यूज करो तो ठीक है, नहीं तो योग वाले के बड़-, बराबर बराबर बांट दो, छह कम कर दो, छह ज्यादा कर दो दूसरे को, अंतर बड़ी छोटी आ जाएंगी। चलो कोई बात नहीं, ऐसे भी मत करो आप, एक सौ अट्ठावन जोड़ के आधा कर दो, बड़ा चाहिए ना बड़ा, तो बस एक सौ अट्ठावन प्लस बारह बटे दो, तो आप कह दोगे एक सौ सत्तर बटे दो और उत्तर पिचासी। तो बड़ा पूर्णांक पिचासी और छोटा चाहिए तो एक सौ अट्ठावन माइनस बारह बटे दो, छोटा आ जाएगा। तो बहुत आसान है, दोनों ही क्वेश्चन बहुत मजेदार थे। अब देखिए आगे क्वेश्चन लेते हैं, कुछ ट्रिकी क्वेश्चंस भी लेंगे। चलिए देखिए भाई तीसरा क्वेश्चन कैसे है, ध्यान दीजिएगा। ये सब एक टाइप के क्वेश्चन है और जिनमें सब में हम एलिगेशन मेथड लगाते हैं। एलिगेशन मेथड क्या होता है जरा वो भी जानेंगे, मिश्रण विधि। तो देखिए ये सारे टाइप मैंने टाइप लिख दिया है, इस तरह का भी, इस तरह का भी, इस तरह का, और भी है एक क्वेश्चन ऐसा और भी है कि एक थैली में कुछ सफेद है कुछ लाल गेंदे हैं, इस तरह से, तो वो क्वेश्चन भी आप इसी से कर लेंगे जो भी आपकी बुक में दे रखा है। तो मतलब जब एक चीज को दो पार्ट में बांट रखा हो तो वहां एलिगेशन मेथड लग जाता है। बहुत डिटेल में तो पढ़ाएंगे जब एलिगेशन चैप्टर पढ़ाएंगे, लेकिन आप इतना समझ लीजिए, जैसे क्लास है, दो भागों में बांट दी, मान लो लड़के और लड़की, ठीक है। एलिगेशन मेथड लगता कहाँ है मैं वो बता रहा हूं। लड़के लड़की, लड़कों का ये, लड़कियों का ये, पूरी क्लास का ये, जहां भी ऐसा आ जाए एलिगेशन मेथड। और ऐसे ही एक क्लास को दो भागों में और भी बांटा जा सकता है, फेल ये, पास ये और पूरी का ये, दो भागों में बट गई, इसलिए एलिगेशन मेथड। और तीसरा क्वेश्चन देख रहे हो आप, एक वर्कशॉप में कर्मचारी, एक टाइप तो है इनमें से अभियंता, अभियंता बोलते हैं अंग्रेजी में इंजीनियर, ठीक है, इंजीनियर, वो सॉरी, हाँ बिल्कुल अंग्रेजी में इंजीनियर ही इसको बोलेंगे। अभियंता, अभियंता एक साइड और बचे कुचे कर्मचारी एक साइड, तो फिर भी दो भागों में बांट दिए सारे कर्मचारी को, तो भी आप क्या कहेंगे, एलिगेशन मेथड। तो एलिगेशन मेथड वहां लगा जहां भी दो भागों में बांटा गया हो। अगर यही चीज तीन भाग में, मान लो ऐसा होता, अभियंता यानी इंजीनियर साइड, दूसरी साइड मजदूर अलग, तीसरी साइड ऑफिस वाले कर्मचारी अलग, ऐसे बांट दे एलिगेशन मेथड लग ही नहीं सकता। बात समझ में आ गई, ठीक है। लगेंगे तब जब दो ही भागों में बटा हो। जैसे वहां पर एक थैले में कुछ लाल गेंद है, शेष सफेद है, तो लाल और सफेद दोनों में बट गई, लग जाएगा, ठीक है। एक क्वेश्चन है, है ऐसा भी बुक में, तो वो भी आप करेंगे बिल्कुल। तो अब आपको पता लग गया एलिगेशन सिर्फ दो भागों में बंटने पर ही लगता है। चलिए अब वो लगता कैसे है, ध्यान दीजिए। क्वेश्चन का उत्तर तो देखते ही आ जाएगा। एलिगेशन अगर न्यू जान लिया ना, एलिगेशन लगाना सब पे आता है और सीख भी जाओगे। दिक्कत क्या है, पहचान करनी कि एलिगेशन इसमें लगेगा, बस अगर वो पहचान लिया सवाल खत्म हो जाएगा। चलो, तो यहां पे छात्र दो भागों में जो बांटा है, एक तरफ छात्र एक तरफ छात्रा। छात्र का क्या है इकहत्तर, छात्राओं का क्या है तिहत्तर। पूरी कक्षा का क्या है वो बीच में, इसको बोलते हैं एलिगेशन। छात्र छात्रा पूरी कक्षा का बीच में। और एक बात ध्यान रखना हमेशा, एलिगेशन में ये जो पूरी कक्षा का आएगा ये इन दोनों के बीच में ही पड़ेगा। कभी ये 69 नहीं हो सकता, कभी 70 नहीं हो सकता, ना कभी 74 हो सकता। समझ में आ रही है बात? ये 71.2 हो सकता है, ये 72.9 हो सकता है, पर 73 या 73 से ज्यादा नहीं बन सकता, ना इतना बन सकता है, इससे ना कम बन सकता है। इनके बीच ही रहना है, कहीं भी रहो। बात समझ में आ गई? तो ये एक बहुत बड़ी पहचान है, जो समस्त का होगा इनके बीच में आएगा।
चलिए अब देखो, अब आप कह रहे हो इस तरफ को ज्यादा झुकाव है, उस तरफ ज्यादा दूर है, ऐसा क्यों? बिल्कुल बीचों बीच बहत्तर क्यों नहीं है? अगर ये बहत्तर होगा, ध्यान देना, अगर ये बिल्कुल बहत्तर होगा तो छात्र भी उतने ही होंगे, छात्रा भी उतनी होंगी, अगर ये बराबर हुआ तो। लेकिन अब ये किसकी तरफ ज्यादा झुक रहा है? मतलब ये थोड़ी बेसिक नॉलेज बता, बेसिक क्या मतलब डीप भी कह सकते हो कि भाई ये चीज बिल्कुल अंदर की बता रहा हूं कि जो हम लोग सोचते नहीं है अमूमन। ये इसकी तरफ को झुक रहा है तो छात्रों की संख्या ज्यादा होगी, सीधी सी बात है। अगर इसकी तरफ को होता, मान लो बहत्तर पॉइंट पांच इसके नजदीक हो जाता, फिर फिर छात्राओं की संख्या ज्यादा होती। बस बात इतनी सी है, मतलब एक नजर में देखना है कौन से ज्यादा है तो वो एकदम दिख जाएगा आपको कि क्या चीज ज्यादा। चलिए अब क्या ये जो निशान लगाए हैं ना मैंने, ये माइनस के निशान है, डिफरेंस के निशान है, डिफरेंस के। इन दोनों का डिफरेंस क्या है? बड़े में से छोटा घटाओ, डिफरेंस का मतलब ये माइनस नहीं है, डिफरेंस है ये। तो 1.2 माइनस तो ये है भाई, इसमें से यही माइनस करना, डिफरेंस क्या, कोई से में से कोई सा माइनस करना है, बड़े में से छोटा, तो ये क्या हो गया 0.8। तो अगर ये देखिए ये होता है, इसको बोलते हैं रेशो। छात्रों का रेशो क्या है, छात्राओं का रेशो क्या है, ये है जी, ये रेशो आएगा डायरेक्ट। हमेशा एलिगेशन मेथड में रेशो ही आता है, संख्या नहीं आती, रेशो आता है। तो इस पॉइंट को हटा दो, क्योंकि रेशो में तो काट सके, भाग में डिवाइड में दोनों, तो वह एक अंक बाद पॉइंट है, एक अंक बाद है, दोनों को काट सकते हो। तो क्या बचा, बारह रेशो आठ, चार से काट दोगे तो तीन किसका है ये बताओ, लड़कों का, दो है लड़कियों का, छात्राओं का। तो यही तो पूछा उसने, छात्र छात्राओं का रेशो पूछा, रेशो पूछा तो उत्तर यही हो गया। संख्या पूछता तो फिर कुछ हिंट देगा कि इतने छात्र हैं, तब टोटल संख्या बता पाएंगे, जैसे दूसरे सवाल में दिया है। चलिए दूसरे सवाल को भी एक साथ ऐसे ही करोगे, ये हिंट दे दिया कि टोटल छात्र 120 है, टोटल है क्या ये? हाँ टोटल 120 है, ये हिंट दे दिया इस बार। तो अनुपात तक करो और इसको बांट देना, बस उत्तर आ जाएगा। तो कैसे बांटूंगा जरा देखो, बिल्कुल ऐसे ही करूंगा, ditto ditto mean same to same. बहुत बच्चे पूछते हैं डिट्टो का मतलब क्या होता है, हमें समझ ही नहीं आता, तो वो भी बता रहा हूं, सेम टू सेम ऐसे ही करना।
चलिए तो चौथा क्वेश्चन हिंट दिया है इस बार, ये जो पिछले क्वेश्चन में नहीं था, बस अब संख्या आ जाएगी सबकी, कोई टेंशन ही नहीं है। देखो तो सही, ये टोटल छात्रों का सभी का, यदि उत्तीर्ण हुए छात्रों का और अनुत्तीर्ण हुए छात्रों का, ये तो कुल छात्र हैं, ये उत्तीर्ण अनुत्तीर्ण, तो दो भागों में बांटा टोटल छात्रों को, किसमें कौन से दो भाग के, उत्तीर्ण का और अनुत्तीर्ण का, उन्हीं दो भागों के नाम लिख लो जिसमें बांटा गया। तीन भाग होते लगा ही नहीं सकते एलिगेशन मेथड। एक आ जाता ना प्रोत्तीर्ण, मतलब ग्रेस से पास, चलो वो तो है ही नहीं यहाँ, ठीक। उत्तीर्ण, उत्तीर्ण छात्र का है उनतालीस, अनुत्तीर्ण छात्रों का है पंद्रह और टोटल पूरों का है पैंतीस। फिर माइनस के निशान जो टोटल होता है, देखिए अब आपको दिख रहा है दोनों के बीच में, ये एक मतलब आपको पहचान बता दी, ये आएगा ही आएगा बीच में, ये कभी चौदह नहीं हो सकता, ये कभी चालीस नहीं हो सकता। अब आपको दिख रहा है इसकी तरफ बहुत ज्यादा झुकाव है इसका, इससे बहुत दूर है, तो इसका मतलब उत्तीर्ण बहुत ज्यादा पास, पास ज्यादा हुए हैं बहुत, ठीक है, फेल बहुत ना के बराबर हुए होंगे, ठीक है। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं। चलिए तो उनतालीस, पैंतीस, चार और ये बीस, तो आपको दिखा कि रेशो निकाल दूं तो पांच एक, चार पंजे बीस, चार एकम चार, पांच एक का रेशो है कि नहीं है। अब आप मुझे बताओ इससे आगे क्या करेंगे, मुझे तो ये नहीं चाहिए, रेशो नहीं चाहिए इस बार, पिछला सवाल तो यहीं तक था, अब क्या चाहिए, कितने छात्र पास हुए ये बताओ, कितने छात्र पास हुए ये बताओ। टोटल 120 थे, तो 120 क्या है, ये दोनों मिला के 120 है, इसका मतलब ऐसे भी कह सको छह रेशो बराबर 120, भाई इन दोनों को मिला के ही तो 120 है, तो पांच और एक छह दोनों को मिला दूं तो छह बनेगा, छह रेशो बनेंगे, छह रेशो में 120। एक रेशो कितने छात्रों का बनेगा बताओ, एक रेशो में कितने छात्र बनेंगे, 20। तो ये हो गए 100 और ये हो गए कितने, हुए कि नहीं हुए भाई, पांच रेशो में 100 बन जाएंगे, एक रेशो में 20 बन जाएंगे। आपको कौन से चाहिए, उत्तीर्ण, उत्तीर्ण हो गए 100। उत्तर, ये कितना आसान सवाल है। अब कुछ बच्चे इसको बांट भी सकते थे डायरेक्ट। बांटना कैसे होता है कि रेशो में कैसे बांटते हैं, पांच बटे अनुपातिक योग छह और गुणा जितना बांटना 120, तो ऐसा भी कर सकते थे। अनुत्तीर्ण निकालने तो एक ऊपर रख दो बटे छह गुणा 120, तो ऐसे भी कर सको, वो आपकी मर्जी है। टोटल दिया हो ऐसे बांट लो या छह रेशो बराबर लिख दो। इससे फायदा क्या लिखने से, इससे ये फायदा बता देता हूं जो यहां काम आएगा। इससे फायदा कि ये कितने छात्र हैं, 120। अब छात्र ऐसे आ सके कि जी पास होने वाले 120 पास होने वाले, तो ये जो मैंने छह रेशो बराबर 120 रखा ना, ये बताओ फिर कितने रेशो बराबर 120 रखा जाता? अगर ये पास होते ना, ये पास होने वाले होते तो मैं पास होने वाला ही रेशो के बराबर रखता इसको, 5 रेशो बराबर 120, एक रेशो 24 का आ जाता फिर। ठीक है, तो ये फर्क है फिर। तो अब इससे उसको नहीं कर सकते बांटना, बांटने का काम सिर्फ तभी है जब टोटल आए, जैसे यहां आया तो बांटने का काम सिर्फ तभी हो सकता है। बात क्लियर हो गई। अब देखिए नीचे वाला जो क्वेश्चन है बिल्कुल सेम है, मैं आपको हिंट दे देता हूं, अगर आप खुद करके लाओगे। 8000 किसका, सभी का बीच में रख दिया, एक साइड हो गया अभियंता और एक साइड क्या हो गए, शेष कर्मचारी। तो 12000, 6000, बीच में 8000, बीच में पता लग गई कौन सी चीज रखी जाएगी, सभी का जो होगा वही। तो बीच में ये एक तरफ 4000 एक तरफ 6000, अनुपात 3-2 का चलेगा। 3-2 का अनुपात 1-2, सॉरी 2-1 का 6000 बनेगा और 2000, सॉरी 2000 और 4000, 1-2 का रेशो आएगा, बिल्कुल सही है। अब 1-2 का रेशो जो एक है ना वो 7 अभियंता दिए हैं, तो एक रेशो बराबर 7 और 2 रेशो बराबर 14, 7 अभियंता हो गए और 14 शेष कर्मचारी। टोटल कर्मचारी पूछे 14 और 7 21, टोटल कैसे कह देंगे 7 1 का, भाई इस रेशो का मान ऐसे आगे मान के चलो 2 1, इसका मान 7 दे रखा एक रेशो का, कैसे पता लगेगा एक का दिया है 7, अभियंता दे रखे ना, अभियंता का ही एक रेशो आ रहा, और इसका कितना हो जाएगा 14, और टोटल कर्मचारी मिला के कितने होंगे, ऐसे करनी है, ऐसे आपको 21 कह देना, ये एच डब्ल्यू है, एच डब्ल्यू क्या बता ही दिया पूरा। चलो अब देखो दो और हैं, बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है और बहुत बच्चों को अटकाते हैं, और ये सेकंड्स के क्वेश्चन है, ठीक है। इनको करने में अगर किसी को आ जाते हैं तो 10 सेकंड से ज़्यादा लगते नहीं हैं, ठीक है। तो इनको समझेंगे, मतलब इनको डीपली समझेंगे ताकि आगे कोई समझ दिक्कत ही ना आए, कोई समस्या ही ना आए कि भाई इनका लॉजिक क्या है करने का। 8 लड़कों के समूह में से एक लड़का चला गया, पहला औसत भार नहीं बताता क्या था। अब तक क्या करते थे, ये ऐसे बोलते थे कि भाई 8 लड़कों का औसत भार था 20, उनमें से एक 56 का चला गया वो घटा दिया, या नया आ गया वो जोड़ दिया, पुराना गया वो घटा दिया, ऐसे होता था। यहां पहला औसत भार देगा ही नहीं, उसने बोलेगा आठ लड़कों का औसत भार था, कुछ था, पता नहीं क्या था, छप्पन किलोग्राम का या तो नए का देगा या पुराने का भार। अगर पुराने का दिया नए का पूछेगा, नए का दिया पुराने का पूछेगा, बस इतनी सी बात करता है। ठीक है, तो मैं आपको बस इसका बेसिक समझा देता हूं। तीन चार पांच छह सात आठ, ये आठ लड़के हैं। इन आठ में से एक लड़का निकल कर चला गया। ध्यान देना, क्वेश्चन करूंगा अभी, इसको मिटा के दूसरी संख्या दूंगा, तुरंत आपको बताना है उसका उत्तर। ये जो है लड़का, ये इसकी जगह शामिल हो गया, लेकिन ये जो आया है ये छप्पन किलो का, ये लड़का छप्पन किलो का, ये वाला, ये शामिल हो गया। अब भी तो आठ ही रहे वो, पहले भी आठ थे। इसके आने से क्या इन सातों के वजन में कोई फर्क पड़ेगा? नहीं पड़ेगा। औसत में पड़ेगा भाई, जुड़ेगा घटेगा तो औसत में तो पड़ेगा, लेकिन ये सात, ये थोड़ी है ये एक एक किलो इनका बढ़ जाएगा, अपना अपने में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये आया ठीक है, इन सात के पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये जो फर्क पड़ा है ना, फिर ये ढाई किलोग्राम के औसत में क्यों फर्क पड़ा? ये इन दोनों के अंतर के बराबर फर्क पड़ा, इन दोनों में फर्क होएगा इतना, इसलिए फर्क पड़ा। ये ये ढाई किलो में इनका कोई सहयोग नहीं है बढ़ाने घटाने में। ये जो औसत में ढाई किलो की वृद्धि हुई है ना, इन विचारों का कोई सहयोग नहीं है। ठीक है, ये तो बिल्कुल जैसे थे वैसे के वैसे ही हैं। ये जो फर्क पड़ा ये सारा इसने छप्पन किलो के ना आए के करा, ढाई किलो बढ़ा दिया। इसका मतलब जो पहला था वो कम का रहा होगा, होगा कि नहीं आप बताओ? जब नए आने से बढ़ गया, नए के आने से औसत बढ़ा कि घटा बताओ आपको? बढ़ा, तो इसका मतलब नया ज्यादा का, नए के आने से औसत घटता तो इसका मतलब नया कम का। तो नए के आने से औसत में वृद्धि हुई ढाई किलो की, इसका मतलब नया ज्यादा का, तो पुराना छप्पन से कम का रहा होगा, क्योंकि नए का ही तो छप्पन है। तो पुराना जो गया है वो छप्पन से कितना कम रहा होगा, तो माइनस छप्पन से घटाऊंगा उसको। बात समझ में आ रही है या नहीं आ रही है बताओ भाई? नया जो आया है वो छप्पन का, और इसके आने से सबका बढ़ा, तो इसका मतलब जो गया था उसने बेचारे ने घटा रखा है सबका, इसकी वजह से ही तो बढ़ा। तो जो गया है उसने कम कर रखा था सबका, तो इसका मतलब वो खुद का कम रहा होगा। ये सात तो ना घटेंगे ना बढ़ेंगे। ठीक है, इस आठवें ने किया जो भी कुछ किया, तो भाई वो जो आया है, वो जो गया था वो कम का था, इसने बढ़ा दिया आके, तो वो कम का था छप्पन से। कितना कम का था? उसने ढाई किलोग्राम हर किसी का बढ़ा दिया इसने, ढाई ढाई ढाई, कितनी जगह? आठ जगह। तो ढाई ढाई जब आठ जगह बढ़ेगा, औसत में बढ़ाया, अकेले का नहीं, औसत में। औसत का मतलब ढाई ढाई सबका।
वैसा कुछ फर्क नहीं पड़ा, पर इसकी वजह से फर्क पड़ा। तो ढाई का औसत सबके पास ज्यादा आया, तो इसका मतलब ढाई आठ जगह, ढाई जो आठ जगह बढ़ाया वो बीस किलो बढ़ेगा। तो जो पुराना गया था वो बीस किलो कम का था, बस उत्तर वो इस, ये जो बीस का अंतर है ना, अरे भाई जो बीस बढ़ाया ये बीस का अंतर इन दोनों में रहा होगा। अब कौन सा ज्यादा का कौन सा कम का, इसने बढ़ाया तो ये कम का रहा होगा, सीधी सी बात है। तो छप्पन माइनस बीस उत्तर छत्तीस किलो, उत्तर है सीधा। बस इतना सा काम करना रहता बस इस सवाल में, और कुछ नहीं करना रहता, ठीक है, बस इतना सा काम। पहले जो देखो, ये विशेष बात, पहले जो देखो कि गया जो है, पूछा किसका, पहले देखो जो गया उसका, फिर नए ने बढ़ाया है या घटाया है, बढ़ाया है, नए का ही दे रखा, नए ने बढ़ाया है तो पुराना कम का रहा होगा। अब एक सवाल और देता हूं आपको, बस इसी में ही, इसी में चेंज कर रहा हूं, उम्मीद है आपको समझ में आ जाएगा। तो लो दस कर दिए लड़के के, दस, दस कर दिए, और क्या करा, छप्पन किलोग्राम क्यों करूं हर बार, पिछहत्तर किलोग्राम का जो लड़का था वो तथा पिछहत्तर किलोग्राम भार वाला नया लड़का, ये पुराना लड़का, पुराना पुराना लड़का गया, पुराना, यही लिख देता हूं, एक छप्पन, एक पिछहत्तर किलोग्राम वाला लड़का चला गया और इसके स्थान पर एक नया लड़का शामिल हो गया तथा नया लड़का शामिल हो गया। पूरा सवाल बदल दिया मैंने, नया लड़का शामिल हो गया, सभी के औसत भार में ढाई की क्या हो गए ना, ढाई रहने दो, हर बार ठीक नहीं है, डेढ़ किलोग्राम कह देता हूं, डेढ़ किलोग्राम की वृद्धि, फिर तो घना ज्यादा हो जाए, कमी कर देता हूं, अब कमी हो गई तो नए लड़के का भार पूछा, पुराना गया ना, तो नए वाले लड़के का भार बताएं। पूरा सवाल चेंज कर दिया। अब आप दिमाग लगा के बताओ उत्तर क्या आएगा। भाई दिमाग लगा के, कुछ ऐसे ही नहीं, अंधाधुंध नहीं, पूरा सवाल आपके सामने बदला, आपको पता होना चाहिए इस बात का कि भाई क्या करना। देखो कितने लड़के, दस, दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस, ये जो दसवां लड़का ये गया, लो कितने किलो का था, इसका दिया इस बार, और जो नया आया उसने कम किया है ज्यादा किया नए आने से, इसका मतलब नया कम का आया होएगा, आया होएगा कम का या नहीं।
नया कम का आया तो पिछहत्तर से कम कर दो, इनका तो कोई चेंज ही नहीं होना। सबसे अच्छी बात तो इस सवाल की ये है, इन दोनों का फर्क देखना बस आपको। तो फर्क इन दोनों में बता दूं कितने का, डेढ़ कितनी जगह करा, दस जगह, पंद्रह किलो का फर्क है बस। अब पंद्रह किलो ये ज्यादा का नया या कम का, क्योंकि इसने कम किया, तो पिछहत्तर माइनस पंद्रह अर्थात साठ किलो का। बताओ इस सवाल में देर लगेगी क्या? कुछ भी नहीं है अगर समझ लिया तो। बस ध्यान ये रखना कि नए का ज्यादा आएगा या पुराने का। जैसे यहां आपने देख लिया इसने कम किया, नए का कम आएगा, क्योंकि पुराना गया उसका ज्यादा था, उसकी वजह से नया शामिल हुआ, उसने कम कर दिया सबका, इसका मतलब नया कम का। ठीक है, और यही चीज ध्यान दे लो, बस इतना सा ही फर्क करेगा। एक लड़का चला गया पिछहत्तर किलोग्राम वाला, पिछहत्तर किलोग्राम वाला नया लड़का शामिल होगा। पूरा सवाल वही, पुराने वाले लड़के का भार बताओ, पुराने वाले। अब बता दो जरा, अब बता दो भाई, पूरे जो पॉसिबल चेंज कर सकता है वो सारे चेंज आपके सामने इस सवाल में, और कुछ नहीं करता इसके अलावा। फिर वही दस लड़के। अब पहले जो बताओ, वजन घटाया बढ़ा, बताओ, घट रहा, घट रहा, इसके आने से घटाया बढ़ा, घटा, तो इसका मतलब नया कम का या ज्यादा का, पहले जो बताओ। नए के आने से घटा, इसका मतलब नया कम का, पुराना पिछहत्तर में जुड़ेगा। इस बार कितना जुड़ेगा, डेढ़ डेढ़ दस जगह, पंद्रह किलो जोड़ दो, नब्बे किलो का उत्तर। मुंह जवानी, मुंह जवानी। आप ये सबसे पहले यही चेक करो, पिछहत्तर किलो किलोग्राम का नया लड़का था, उसके आने से वजन में कमी आई। अब कमी आई, नया शामिल हुआ, कमी आई, पुराना ज्यादा का होगा जो गया। अब ज्यादा का होगा, कितना ज्यादा, डेढ़ दस जगह, कि जितना औसत। अब आप क्या हो अजीत ज्यादा क्यों, क्योंकि बहुत बच्चे ऐसे कंफ्यूज होता है, क्योंकि ट्रिक रटाई जाती है कि जी कमी हो गई तो घटा दो, अधिक हो गया बढ़ा दो। देखो यहां कमी हो रही है फिर भी जोड़ रहा हूं, कमी हो रही है फिर भी जोड़ रहा हूं, वो रटना ही नहीं है। सबसे पहले सोचना है कि नए का ज्यादा है कम, पुराने का ज्यादा है कम, बस इन दोनों का, बस नए और पुराने लड़कों का हमें मतलब है और किसी से मतलब नहीं है। नए लड़के के शामिल होने से पहले वजन है देखो ही मत ना आप, नए लड़के के शामिल होने से औसत भार में गिरावट आई, तो इसका मतलब नया कम का, अगर वृद्धि होती नया ज्यादा का।
तो नया कम का है, पिछहत्तर ले रखा फिर भी कम का, तो पिछहत्तर में ऐड कर दो, पुराना ज्यादा का हो जाएगा। पिछहत्तर में ऐड, क्योंकि हमें पुराने का निकालना, पुराना ज्यादा का था, आप खुद बोल रहे हो। पिछहत्तर प्लस डेढ़ गुना दस, उत्तर ऐसे आएगा ऐसे। अब मत गलती करना, बहुत पॉसिबिलिटी बता दी है, जो भी चेंजेस कर सकता है, इसके अलावा कुछ नहीं करेगा। चलो सातवां सवाल, सातवां और अंतिम सवाल आज का, और जबरदस्त सवाल, और फिर दस सेकंड का सवाल आपके सामने, दस सेकंड का मात्र, ऊपर का तो दस का है ही है ही क्या, मुंह जवानी कर लो उसको, कोई सवाल था वो? देखो जरा सातवां सवाल, उन्नीसवीं पारी में अट्ठानवे रन बनाकर एक क्रिकेट खिलाड़ी की औसत रन संख्या में चार रनों की वृद्धि हो गई, चार रनों की। तो देखो उन्नीस पारी बना लूं, ये लो, कौन डंडा खींचेगा, यूं लिख दो ये उन्नीसवीं है, उन्नीसवीं, उन्नीस, कौन गिनने कौन बैठ रहा, उन्नीसवीं। चलो उन्नीसवीं पारी में इसने अट्ठानवे रन बनाए किसी खिलाड़ी ने, खिलाड़ी ने। देखिए एक मैं जनरल यूज का बता रहा हूं आपको प्रैक्टिकली कैसे औसत बढ़ता है। जैसे मान लो आप का औसत किसी में दे रखा है, मान लीजिए आप क्रिकेट में या किसी चीज में, या विराट कोहली का ही मान लीजिए पचास का औसत है, विराट कोहली का क्या है, पचास का औसत है, अभी ऐसे मान रहा हूं ऑन एन average. उसमें डिपेंड भी करता है मैच पर कि वो बढ़ेगा कितना घटेगा कितना। अब मान लीजिए उसने पचास का औसत है, लेकिन उसने मैच खेल लिए हैं मान के चलो उसने साठ, साठ, पचास का औसत। अब उसने अगर मान लीजिए रन बनाए इकसठवीं पारी में, उसने इकसठवीं पारी में सैकड़ा मार दिया, सौ रन बना दिए, क्या औसत पचास बढ़ा दूं उसका, एकदम सौ का कर दूं क्या? तो पहले देखूंगा कि भाई इकसठवीं पारी में पहला औसत बनाए रखने के लिए पहले तो पचास रन बनाने पड़ते उसको, बनाने पड़ते कि नहीं? अगर उनचास पे आउट हो जाता फिर तो घटता औसत कहीं ना कहीं, थोड़ा घटता पर घटता। इक्यावन बना देगा तो बढ़ता, बढ़ेगा या थोड़ा ही बढ़ेगा, कितना बढ़ेगा उस हिसाब से बता रहा हूं। सौ रन बनाए, सौ रन में कितने ऊपर है औसत से, कितने ऊपर? पचास। जो पचास औसत से ऊपर हैं वो इकसठ जगह बट जाएंगे, तो उसका कितना बढ़ेगा मैं बता रहा हूं आपको। जो औसत से ऊपर है वो इकसठ जगह बट जाएंगे, इतना बढ़ेगा उसका पचास पॉइंट जो भी कुछ आएगा ये। अगर उसने सौ पारियां खेल ली होंगी तो उसका आधा बढ़ जाएगा, पचास पॉइंट पांच। हालांकि वहां नोट आउट का भी चक्कर होता है, दस में नोट आउट तो फिर नब्बे का ही भाग दिया जाएगा, तो ये होता वहां तो, ठीक है। कल को यहां भी कह सके इतने में नोट आउट, तो फिर आपको वो नोट आउट वाली का भाग देना ही नहीं है, छोड़ देनी है वो, ठीक है। तो ये सब तो आपने यही समझना है। बस एक बात समझ ली यहां से कि भाई पचास जो बांटा है, जो बांटा है सौ में, सौ में क्या बांटा, जो औसत से फालतू होते हैं, कितने फालतू थे औसत से? पचास, वही बटे इतनी जगह। तो इसका मतलब बटता वही है जो औसत से फालतू होता। बस इतनी बात यहां से समझ में आ गई। सारी पारियों में क्या बटेगा? जो औसत से फालतू होगा। तो वही चीज मैं यहां बांटूंगा। उन्नीसवीं पारी में अट्ठानवे रन बनाए तो औसत में वृद्धि हुई कितने की? अट्ठानवे बनाती। अभी आपने विराट कोहली का देखा, थोड़ा सा ही बढ़ रहा था, यहां तो चार चार बढ़ गया एकदम से बढ़ रहा। इसका मतलब पहले बहुत कम बना रहा होगा बेचारा, औसत कम होएगा पहले, ठीक है, पर कोई बात नहीं, हम देख लेते हैं वो भी। तो चार चार बढ़ा दिया, कितनी जगह बढ़ाया? उन्नीस जगह। तो उन्नीस गुणा चार यानी छिहत्तर चला गया बढ़ने में, छिहत्तर की वृद्धि। तो छिहत्तर की वृद्धि हुई कि नहीं हुई? हुई, बहुत आसानी से हुई छिहत्तर की वृद्धि। अब न्यू बता के देखो, आप न्यू सोच के देखो, इन अट्ठानवे में से ये जो अट्ठानवे रन थे इनमें से छिहत्तर तो उसने बांटने में ही दे दिए, औसत से ऊपर के ही तो बांटे हैं। बताई नहीं बताई अभी बात। अट्ठानवे में से कितने बटेंगे जो औसत से ज्यादा होंगे, तो अट्ठानवे में जो छिहत्तर है वे औसत से ज्यादा, तो फिर औसत कितने का? पहला औसत बाईस का, पहला पहला। अब उन्नीसवीं पारी और खेली, अठारह पारियों तक है, उन्नीसवीं के बाद, उन्नीसवीं के बाद पूछा तो बाईस में चार की वृद्धि, बोल रहा ना चार बढ़ गया औसत, उत्तर आ गया छब्बीस आंसर। इतना सा सवाल है। तो आप क्या करेंगे, फिर से बता रहा हूं, कोई बात नहीं है। अट्ठानवे रन बनाए, चार बढ़ाए, कितनी जगह बढ़ाए? उन्नीस जगह, छिहत्तर बढ़ाए, बढ़ने में दिए, तो यूं सोच लो बांटता आदमी उसी को है जो फालतू होता। तो अट्ठानवे में से छिहत्तर फालतू है उसके पास, छिहत्तर फालतू है तो बाईस ही है अपने, तो, तो वही औसत है बाईस, लेकिन चार बढ़ गया छत्तीस हो गया। अब एक सवाल एच डब्ल्यू में लिख के, लिख के कहा यहीं से देख लो, उन्नीसवीं पारी क्या लो यहां कर देता हूं, ग्यारहवीं पारी में एक खिलाड़ी ने, एक खिलाड़ी ने ग्यारहवीं पारी में बनाए भतेरे ढेर 102 रन, 102 रन बनाए और इससे क्रिकेट खिलाड़ी की औसत रन संख्या में 6 रनों की वृद्धि हो गई। तो 10 पारियों के बाद उसका औसत रन संख्या क्या थी? 10 पारियों में उसकी औसत रन संख्या क्या थी? ये एच डब्ल्यू है, इसका उत्तर दे देना, बात खत्म हो जाएगी। चलिए आज का काम फिनिश, जा सकते हैं।